नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चाणक्य और आज मैं बात करने वाला हूं IRCTC लिमिटेड के बारे में। तो दोस्तों आज ये स्टॉक पाँच परसेंट जो है वो आपको lower circuit लगाता हुआ दिखा, लगभग 68.55 रुपये ये डाउन है आज। तो दोस्तों काफ़ी सारे लोग पूछ रहे हैं कि क्या हमें इसमें बाइंग करनी चाहिए गिरावट देख के, या फिर हमको जो है वो वेट करना चाहिए, या फिर अगर हमने इसको 1400 के आसपास लिया हुआ है तो हमें इसको बेच के निकल जाना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपके सारे बातों का जवाब दूंगा। तो शुरुआत करते हैं इसके इंट्राडे चार्ट से। तो आप देख सकते हो ओपनिंग होती है 1337.45 पे। प्रीवियस क्लोज आप इसका देख सकते हो 1371.35 है, वहां से इसकी ओपनिंग आप देख सकते हैं। उसके बाद आप गिरावट जो है पूरे इंट्राडे चार्ट में देख सकते हैं, क्लोजिंग होती है इसकी 1302.80 पे। तो अगर मैं बात करूं दोस्तों पाँच दिन की, तो ये स्टॉक आप देख सकते हो 1419 पे ट्रेड कर रहा था। तो मैं उनके बारे में बात करूंगा जिन्होंने इस लेवल पे इस स्टॉक को लिया हुआ है रैली में को देख के। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं एक महीने की, तो आप देख सकते हो ये स्टॉक 25 मार्च को 815.40 पे ट्रेड कर रहा था। वहां से इसने अच्छी खासी रैली दिखाई थी, जबकि सबको पता था कि इसके बिजनेस नहीं है, बट ये स्टॉक फिर भी जो है वो बुकिंग हो रही है, उस कारण से ये स्टॉक बढ़ रहा था। अभी पूरा क्लियर हो चुका है कि ऐसा कुछ नहीं है, जब तक बैन रहेगा, जब तक इंडिया में लॉकडाउन रहेगा, तब तक इंडियन रेलवेज जो है वो काम नहीं करेंगी। अगर काम नहीं करेंगी तो डेफिनेटली इनको 200 करोड़ से भी ज़्यादा जो है वो डेली लॉस हो रहा होगा और हो रहा है। तो दोस्तों अभी बात करते हैं इसके ट्रेड की कि कैसा हुआ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको आगे क्या करना चाहिए। तो दोस्तों मैं एनएसई की वेबसाइट पे आ चुका हूं। तो प्रीवियस क्लोज आप देख सकते हो 1371.35 है, ओपनिंग होती है 1330 पे, हाई बनाता है 1347.75 का, लो बनाता है 1302.80 का। अगर मैं बात करूं एडजस्टेड क्लोजिंग की तो इसको मिलती है 1302.80 पे। अगर मैं बात करूं दोस्तों ट्रेडेड वॉल्यूम की तो nine lakh eleven thousand six hundred eighty six share जो हैं वो ट्रेड होते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं percentage of deliverable quantity to traded quantity तो forty three point two seven percent की डिलीवरी जो है वो उठाई जाती है। लगभग three lakh ninety four thousand five hundred fifty six share जो है वो डिलीवरी पे उठाए जाते हैं। डिलीवरी जो है वो ठीक ठाक है। उसके बाद अभी बात करते हैं कि आपको इसमें निवेश करना चाहिए इस प्राइस पे कि नहीं, या फिर आप वेट करें। तो दोस्तों अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म सोचते हो या फिर अगर आप डेढ़ से दो साल सोचते हो तो डेफिनेटली आपको जो है वो इसमें बाइंग करनी चाहिए। मैं आपको बोलूँगा कि आप एसआईपी स्ट्रेटजी को फॉलो करें। तो दोस्तों अभी मैं एक एग्जांपल आपको देना चाहूँगा और केस लेना चाहूँगा मैं येस बैंक का। तो दोस्तों येस बैंक जो है वो 70-80 के आसपास भी गया, जब न्यूज़ आई कि इसमें जो है वो एसबीआई जो है वो इसको बचाएगा, आरबीआई ने पूरा प्लान बना लिया है, उस हिसाब से काफ़ी सारे प्राइवेट बैंक्स ने भी इसमें इन्वेस्ट किया, तो ये स्टॉक जो है बढ़ गया। बट जिन्होंने जिन बैंक ने इसको दस रुपये पे लिया था उन्होंने हाई प्राइस पे सेल कर दिया। तो वो न्यूज़ जो है वो दोस्तों अभी निकल के आई, बट जो उन्होंने सेलिंग की थी वो पिछले महीने की थी। तो दोस्तों मार्केट जो है वो तभी रिएक्ट कर गया था, बट हमें जब पता चलता है तब वो कांड हो चुका होता है और हम क्या करते हैं, उसमें निवेश कर देते हैं रिटेल इन्वेस्टर। इस तरह हम ट्रैप होते हैं। तो इन बातों को आपको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। तो अभी बात करते हैं कि क्या ये स्टॉक फिर से 800 के आसपास जा सकता है या उससे भी ज़्यादा पिट सकता है। तो डेफिनेटली दोस्तों पिट सकता है। आप जानते हो कि बिजनेस जो है वो बिल्कुल ज़ीरो हो चुका है, तो ये पिटेगा ही पिटेगा। बट मैं आपको बता दूँ ज़्यादा पिटने के इसके चांसेस कम है। पहला सपोर्ट ये दोस्तों लेगा अपने लो के आसपास जो इसने पिछले महीने बनाया था 800 के आसपास का। उसके बाद ये अपना 52 वीक लो जो है इसका 625 उसके आसपास सपोर्ट लेगा। मेरे को नहीं लगता कि उसके नीचे ये स्टॉक पिट सकता है। तो ये चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसलिए आप इसको जो है वो हर एक पाँच या दस परसेंट के बाद अपनी बाइंग करें। कभी पाँच स्टॉक ले, कभी चार स्टॉक ले, कभी दो स्टॉक ले, अपने कैपिटल के हिसाब से ले। अगर आपके पास एक करोड़ रुपया है तो आप क्वांटिटी जो है वो पचास या साठ भी ले सकते हैं। तो इन बातों को आपको ध्यान रखना है। अभी बात करते हैं जिन्होंने इसको फोर्टीन हंड्रेड के आसपास लिया है रैली को देख के। तो दोस्तों अगर आपने ट्रेड के लिए लिया था तो अगर आपने स्टॉप लॉस लगाया है वो हिट हो गया है तो इट्स ओके, आपने जो भी किया है वो अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है। बट अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के नज़रिए से लिए हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप इसको होल्ड करिए और इसको जो है वो एवरेज आउट भी करिए। हर पाँच या दस परसेंट के बाद इसको एवरेज आउट करिए। ये नहीं है कि आपने अब पैसा जो है आपके पास उसको एक ही दिन में लगा दिया, तो ये आपको बड़ी दिक्कत होगी। हो सकता है यहाँ से स्टॉक 600 चला जाए और आपको दिख रहा है कि 600 का मिल रहा है, बट ये मेरे को एवरेज आउट नहीं कर पा रहा हूँ मैं इसको, मैं क्या करूँ। तो ये दिक्कतें जो है वो आपके सामने डेफिनेटली आएंगी अगर आप एक दिन में पैसा अपना लगा दोगे। तो दोस्तों ये बात आपको मैं बता देता हूँ, IRCTC एक दिग्गज कंपनी है और आप भी अच्छे से जानते हो, बट अभी जिस दौर से गुजर रही है वो डेफिनेटली एक चिंता का विषय है। बट मार्केट को पहले से पता है कि ऐसा कुछ हो रहा है। मार्केट का रिएक्शन जो होता है कि इससे भी अगर कोई बड़ा कांड हो सकता है तो उस पर रिएक्शन देता है। अभी कुछ लोग जो है वो पाँच हज़ार, छः हज़ार या फिर दोस्तों कई लोग तो चार हज़ार का भी वेट कर रहे हैं कि चार हज़ार मार्केट आएगा तो हम जो है वो इन्वेस्ट करेंगे। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, कभी भी बॉटम लाइन को कैच करने की कोशिश ना करें, आपके हाथ कट जाएंगे। इसलिए मार्केट का दस्तूर है कि इन्वेस्ट करते रहें, बिल्कुल स्लोली स्लोली इन्वेस्ट करें। एक चीज़ जो है मैं आपको बताना चाहता हूं कि मार्केट यहां से जो है वो एट थाउजेंड के आसपास डेफिनेटली जा सकता है, उसके नीचे भी जा सकता है, बट मुझे नहीं लगता कि ये स्टॉक, ये मार्केट जो है वो सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड या उसके नीचे आ सकता है। मार्केट को पहले से पता रहता है और मार्केट हमेशा छः से आठ महीने आगे सोचता है। जो हम आज रिएक्शन देते हैं वो मार्केट पहले ही दे चुका होता है। अगर हमें कोई आज न्यूज़ पता चलती है तो आप क्या सोचते हो कि हम इतने समझदार हैं तो मार्केट को नहीं पता। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि बड़ा जो इन्वेस्टर है फेसबुक जैसा, अगर वो इन्वेस्ट कर सकता है इस टाइम पे तो आपका एक लाख, दो लाख या पाँच दस लाख किस लायक है। इन बातों को आपका डेफिनेटली ध्यान में रखना है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।